15.2 भारत में मतदान व्यवहार। राजनैतिक दल किसी विचारधारा पर आधारित औपचारिक संगठन होते हैं। देश के लिए इनके निश्चित नीति और कार्यक्रम होते हैं। भारत में महत्वपूर्ण राजनैतिक दलों का पंजीकरण चुनाव आयोग द्वारा किया जाता है। 15.2.1 कितने लोग वोट देते हैं? आइए अब हम उन्नीस सौ बावन से 2004 तक हुए लोकसभा चुनाव के आधार पर भारत में मतदान व्यवहार को समझने का प्रयास करते हैं। इसके लिए नीचे दी गई तालिका एक के आधार पर पता कीजिए कि भारतीय मतदाताओं ने चुनाव में कितनी सक्रियता दिखाई है, कौन से वर्ग मतदान में अधिक सक्रिय रहा है। तालिका 15.1 लोकसभा चुनाव उन्नीस सौ बावन से 2004 तक मतदान में जनसहभागिता।
बच्चों, यदि हम उन्नीस सौ बावन, जबकि हमारे देश में पहली बार चुनाव हुए थे, तब से लेकर अब तक के मतदान प्रतिशत की तुलना करें, हम जानेंगे कि उन्नीस सौ बावन में जहां मतदान का प्रतिशत इकसठ प्रतिशत था, वहीं 1971 में यह कम होकर लगभग 55 प्रतिशत रह गया। इसी तरह से उन्नीस सौ चौरासी में यह बढ़कर अधिकतम तिरसठ प्रतिशत रह गया। कुल मिलाकर मतदान का औसत प्रतिशत लगभग उनसठ दशमलव चार नौ प्रतिशत ही रहा। इसका मतलब ये हुआ कि उन्नीस सौ बावन से अब तक चुनाव के मतदान प्रतिशत में कोई खास अंतर नहीं आया। इसी तरह से पुरुषों के मतदान प्रतिशत लगभग चौंसठ प्रतिशत रहा, जबकि महिलाओं का औसत मतदान प्रतिशत केवल चौवन दशमलव पाँच सात प्रतिशत रहा। इसका मतलब यह हुआ कि संविधान के द्वारा समान मताधिकार प्राप्त होने के बावजूद हमारे देश में महिलाएं पुरुषों के तुलना में कम मतदान में भागीदारी करती हैं। बच्चों, इस सबसे दो बातें सामने निकल कर आती हैं। एक तो ये कि हमारे देश में केवल 60 प्रतिशत लोग ही मतदान करते हैं और दूसरा ये कि महिलाएं पुरुषों की तुलना में मतदान में कम भाग लेती हैं। और आपको पता है, हमारे देश के निर्वाचन आयोग तथा बहुत सारी सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थाएं लगातार इस दिशा में प्रयास करती रहती हैं मतदान के प्रतिशत में वृद्धि हो, लेकिन इसमें अब तक कोई खास अंतर नहीं आया है और ज़्यादातर पढ़े लिखे युवा ही मतदान में भाग नहीं लेते हैं। लेकिन बच्चों, आप ऐसा बिल्कुल नहीं कीजिएगा। जब आप 18 वर्ष के हो जाएं तो आप अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर कीजिएगा और एक मजबूत लोकतंत्र को बनाने में अपना योगदान दीजिएगा।